जय हिंद साथियों, मैं मुकेश और आप सभी का स्वागत करते स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी यूपी पुलिस 2024 एग्जाम की तैयारी कर रहे तो यकीन मानिएगा स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज के इस क्लास में हम लोग कवर करने वाले यूपी पुलिस 2024 की एग्जाम के लिए आप सभी के उत्तर प्रदेश परीक्षा में बार-बार पूछे जाने वाले प्रश्नों के बारे में। आप सभी यकीन मानिएगा कि ये जो प्रश्न आप सभी के सारे जो मैं कराने वाला हूं आज, आप सभी के उत्तर प्रदेश एग्जाम में बहुत बार पूछे गए एंड आप सभी के 2024 वाले एग्जाम में भी ये प्रश्न आप सभी के पूछे जाएंगे, जहां पर कि आप सभी के लिए 30 प्रश्न जो कि लिया गया। एंड स्टूडेंट जैसा कि आप लोग देख पा रहे कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट एंड एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया, क्योंकि यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर आप सभी के लिए सारे जो प्रश्न सिलेक्टेड लिए गए, हर एक चैप्टर से आप सभी को प्रश्न लिया गया, हर एक सिलेबस से प्रश्न लिया गया, तो आप सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट है। अगर आपसे इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं इस क्लास में आप सभी को बताने वाला हूं कि आपसे इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड करके एक नोट्स को कैसे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। आप सभी का जो पहला प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है। ये भी प्रश्न आपसे कि बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Ramganga. Option number B student आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा रामगंगा बांध हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का प्रश्न नंबर टू पूछा जा रहा है कि मध्य प्रदेश में सबसे अधिक कपड़ा मिलें कहां स्थित है। देखिए यहां पर प्रश्न जो पूछा गया आप सभी से कि म-, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक, सॉरी यहां पर मध्य प्रदेश नहीं होना चाहिए, यहां पर ठीक है, यहां पर मध्य प्रदेश है, यहां पर मध्य प्रदेश है कि मध्य प्रदेश में सबसे अधिक कपड़ा मिल कहां पर हो जाएगा, तो इंदौर हो जाएगा, ठीक है ना। ये क्वेश्चन एक मध्य प्रदेश का यहाँ पर आ चुका है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। अगला प्रश्न आप लोग देखिएगा, यहाँ पर देखिए कि, अ, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादन प्रदेश कौन सा है। भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादन राज्य कौन सा है। ऑप्शन नंबर ए में स्टूडेंट आप सभी के लिए दिया गया पंजाब, बी में उत्तर प्रदेश, सी में राजस्थान और डी में हरियाणा। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी कि उत्तर प्रदेश हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक गन्ना उत्पादन किया जाता है।
एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का फोर नंबर प्रश्न पूछा गया। उससे पहले आप सभी से एक छोटा, छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए स्टूडेंट तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि ये इकलौता चैनल है जहां से कि आप सभी के लिए डेली बेहतर से बेहतरीन करने का प्रयास किया जाता है। तो फोर नंबर जो प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में वर्षा ऋतु में औसतन कितने प्रतिशत वर्षा होती है, तो कितना प्रतिशत वर्षा होती है। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। मैं बार बार बोल रहा हूं कि जो क्लास स्टूडेंट आप लोग यकीन मार के करिएगा कि आप सभी के लिए क्लास काफी इंपॉर्टेंट सिद्ध होने वाला है, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 75 से 18 हो, 80 हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 75% से लेकर के 80% तक आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते आप सभी का यहाँ पर फाइव नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की खंडपीठ कहाँ पर है। तो उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की खंडपीठ की बात करते कहाँ पर हो जाएगा, तो फाइव का हो जाएगा आप सभी का लखनऊ में, ऑप्शन नंबर बी। अगर स्टूडेंट आप सभी को ये सारे प्रश्नों का आंसर आ रहा है या 10 प्रश्नों का आंसर आ रहा है या 5 प्रश्नों का आंसर आ रहा है, तो आप सभी कोशिश कीजिएगा कि कमेंट बॉक्स में उसका जवाब आप लोग जरूर दे पाए कि सर मैंने इतना क्वेश्चन को अटेंड किया, सर मैंने इतना क्वेश्चन अटेंड किया, ताकि आप सभी को अपने एक एग्जाम के प्रिपरेशन का अंदाज़ा लग पाए कि आप सभी ने कितना प्रिपरेशन कर रखे। इस बात को ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। एंड अगला है आप सभी का सिक्स नंबर, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश के सबसे अगर हम लोग बड़ी नदी की बात करते, रिवर की बात करते तो गंगा हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगर वर्दी पाने का जुनून है ना तो थोड़ा सा आप सभी को मेहनत तो करना पड़ेगा यार, ठीक है ना। एंड सेवन नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा कि उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लघु उद्योग किस नगर में है? तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक अगर लघु उद्योग के बात किया जाए कि कौन सा नगर हो जाएगा, तो आप सभी का हो जाएगा सेवन का आगरा में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, आगरा हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। अगला प्रश्न आप सभी का दिया हुआ एट नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना, योजना की शुरुआत कब हुई थी? उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना की शुरुआत कब हुई थी?
तो ये हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 18 जून 2002 को उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना को शुरू किया गया था। एंड स्टूडेंट मैंने 10 साल पुराना प्रीवियस क्वेश्चन भी इस यूपी पुलिस से रिलेटेड करवाया है, तो वहां से मैंने एनालाइज किया कि उत्तर प्रदेश की एग्जाम में अगर हम लोग बात करते डीपली जाते हैं तो आप सभी के ऐसे प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछे गए जो कि मैं आप सभी को इस क्लास के अंदर करवा रहा हूँ। तो आप सभी के लिए क्लास ना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंड इसका मैं पीडीएफ भी आप सभी को प्रोवाइड करने वाला हूं कि अगर आप सभी ताकि नोट्स अगर बनाना चाहते हैं तो आप लोग इस क्लास के पीडीएफ को लेकर के डाउनलोड करके बहुत ही कम में में बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करके आपसे एक नोट्स को तैयार कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सभी के लिए कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। एंड नाइन नंबर प्रश्न है कि उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है। उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र स्थित है कहां पर हो जाएगा आप सभी का? तो नाइन का हो जाएगा Allahabad. Option number A student आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, इलाहाबाद में स्थित हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न आप सभी का यहाँ पर दस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय कहां पर और कब स्थापित किया गया। ये भी क्वेश्चन स्टार मार के लिख लीजिएगा, वीवीआई लिख लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है कि उत्तर प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय कहां पर और कब स्थापित किया गया था। तो 10 का हो जाएगा आप सभी का यहाँ पर आ, हो जाएगा इलाहाबाद में। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये कब स्थापित किया गया था, यानी कितने सन में किया गया था, ये आप सभी के ऊपर डिपेंड करता है। आप सभी को इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक ना। एंड अगला प्रश्न आपसी का ग्यारह नंबर कि उत्तर प्रदेश के प्रथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के प्रशासक प्रशासक कौन थे? उत्तर प्रदेश के प्रथम अंग्रेजी दैनिक लीडर के संस्थापक प्रकाशन कौन थे? तो यहाँ पर हो जाएगा आपसी का ग्यारह का ऑप्शन नंबर, यानी कि पंडित मदन मदन पंडित मदन मोहन मालवीय जी हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एंड अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, आप सभी का बारह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है, कौन सा है? तो बारह का हो जाएगा कौशाम्बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा कौशाम्बी, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का तेरह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में रामपुर सॉरी उत्तर प्रदेश में समसपुर पक्षी विहार किस जिले में स्थित है?
तो तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का राम और राय बरेली, राय बरेली, राय बरेली, बरेली हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। एंड यहाँ पर एक और फेमस जो प्रश्न आपसे कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि उत्तर प्रदेश में कौन सा नेशनल पार्क है। तो आप सभी को इस क्वेश्चन के आंसर में आप सभी से जानना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश के अगर आप सभी तैयारी करते हैं तो आप सभी को ये प्रश्न बताना है कि उत्तर प्रदेश में कौन सा नेशनल पार्क स्थित है, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो। तो फटाफट कमेंट बॉक्स में आप सभी लिख दीजिएगा, ठीक है ना। चौदह नंबर प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं, करें कि उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति सर्वाधिक जनसंख्या वाली है। उत्तर प्रदेश में ऐसी कौन सी जो जनजाति है सर्वाधिक जनसंख्या है उसके पास। तो चौदह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर थारू हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न आपसी का पंद्रह नंबर, ध्यान दीजिएगा कि उत्तर प्रदेश में उर्दू प्र, प्रशिक्षण एवं अनुसंधान केंद्र अवस्थित है। तो अब पंद्रह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा लखनऊ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का सोलह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी हॉकी से संबंधित है। ये भी प्रश्न आप लोगों के काफी इंपोर्टेंट है जो कि आपसे के खेल के खिलाड़ी से संबंधित है। तो सोलह का हो जाएगा आप सभी का आ, जमुना लाल शर्मा, जमुना जमुना लाल शर्मा हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट फिर मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लग रहा है तो, अगर बुरा लग रहा है तो बुरा लिखना, अगर अच्छा लग रहा है तो अच्छा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए भरपूर तैयारी, तैयारी करके एकदम आप सभी करवाना चाहता हूं कि आप सभी अपने जिस वर्दी के लिए लड़ना चाहते हैं हमारे साथ, उस वर्दी को आप लोग प्राप्त करके जाए। ऐसा नहीं, ठीक है ना। मैं भी सोचता तो लॉलीपॉप क्वेश्चन आप सभी के लिए मैं ला, ला सकता था, सिंपली क्वेश्चन जो कि आप लोग पढ़ करके खुश होते हैं। वैसे ही हर लोग करते हैं, मतलब कई यूट्यूबर्स ऐसे जो हैं वो क्या करते हैं कि बहुत लॉलीपॉप क्वेश्चन ला करके लड़कों को खुश कर देते हैं, लेकिन जब वही लड़के अगर एग्जाम में बैठते हैं तो उन लोगों से ये प्रश्न नहीं बन पाते, नहीं आते, प्रश्न याद ही नहीं होते, क्योंकि आप लोग लॉलीपॉप क्वेश्चन को देखे हैं, ठीक है ना। तो ये बात है। यहाँ पर देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में सम, संपूर्ण नंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान किस स्थान पर है। सत्रह का जगह आप सभी का लखनऊ में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का यहाँ पर 18 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत का पहला केंद्रीय कारागार उत्तर प्रदेश में कब और कहाँ स्थापित किया गया था। फिर से एक बार देखते हैं कि भारत का पहला केंद्रीय कारागार उत्तर प्रदेश में कब और कहाँ पर स्थापित किया गया था। तो 18 का हो जाएगा आगरा 1846 को, ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का यहाँ पर 19 नंबर प्रश्न स्टूडेंट पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में पशुपालन विभाग की स्थापना कब की गई थी। उत्तर प्रदेश में पशुपालन विभाग की स्थापना कब की गई थी? 1942 में या उन्नीस सौ चौवन में या 1944 में या 1956 में? तो 19 का हो जाएगा आप सभी का 1944 में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का यहाँ पर 20 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में मत्स्य पालन का शुरुआत कब की गई थी। यानी कि उत्तर प्रदेश में अगर हम लोग मत्स्य उत्पादन की बात करते कि कब आरंभ किया गया था, तो सॉरी 20 का हो जाएगा आप सभी का 1944, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 24 नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि विश्व का सबसे बड़ा कुंभ मेला, विश्व का सबसे बड़ा कुंभ मेला उत्तर प्रदेश के किस शहर में लगता है? तो विश्व के सबसे बड़े मेले की बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश में किस शहर में लगता है, तो 21 का हो जाएगा आप सभी का स्टूडेंट इलाहाबाद, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इलाहाबाद में लगता है। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 22 नंबर यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त की नियुक्ति कब से की गई। यहाँ पर देखिएगा, अरे कि उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त, आयुक्त की नियुक्ति कब से की गई थी। 22 का हो जाएगा आप सभी का 14 सितंबर 1977 को किया गया था पहली बार। एंड ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना, option number B, option number B हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का 23 नंबर एंड 23 नंबर स्टूडेंट आप सभी से प्रश्न पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा कि उत्तर प्रदेश में प्रथम विश्वविद्यालय कहां पर और कब स्थापित किया गया था। तो 23 का जो राइट आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में पहली बार किया गया था, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी। एंड अगला प्रश्न आपसे 24 नंबर प्रश्न है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा बड़ा स्थान है।
कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय और उत्तर प्रदेश में तीसरा स्थान है, बड़ा स्थान है। तो 24 का हो जाएगा सिख, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आप सभी का स्टूडेंट राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आपसे का 25 नंबर प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में भारत, भारत कला भवन स्थित है। उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन स्थित है, कहाँ पर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए में इलाहाबाद, बी में वाराणसी, सी में मथुरा एंड डी में आगरा। 25 का हो जाएगा आपसे का वाराणसी, ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 26 नंबर प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का परंपरागत उद्योग है? उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत आप सभी का क्या उद्योग है? तो 26 का हो जाएगा, 26 का आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर चीनी हो जाएगा, चीनी का ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यहाँ पर भी ऊख बहुत ज़्यादा उगाए जाते हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक है ना। अभी क्वेश्चन मैंने करवाया था आप सभी के लिए। 27 नंबर है कि उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड और डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र स्थित है। तो ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, यानी कि लखनऊ हो जाएगा, लखनऊ में स्थित हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न 28 नंबर के उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम की समिति भंडार की खोज की गई? उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई? तो ललितपुर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं, यहाँ पर देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न है कि आलवे का सर्वाधिक उत्पादन, आलवे का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो ट्वेंटी नाइन का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा हाँ Pratapgarh, Pratapgarh option number D आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा प्रतापगढ़। एंड अगला प्रश्न आपसे थर्टी नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि महर्षि वाल्मीकि आश्रम कहाँ पर स्थित है? तो स्टूडेंट अगर आपसे इस क्वेश्चन का राइट आंसर पता होगा तो आपसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि आखिर आपसे को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा स्टूडेंट, ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। और रही बात स्टूडेंट आप सभी के पीडीएफ का, तो आपसे अगर पीडीएफ बनाना, अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपसे हमारे टेलीग्राम चैनल speed education guru पर जाकर के आप सभी वहां से पीडीएफ को दोस्तों डाउनलोड कर सकते हो, भी बिल्कुल फ्री में, बहुत ही कम एमबी में। तो जाकर के स्टूडेंट आप सभी यहाँ पर पीडीएफ डाउनलोड करना न भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट आप सभी के thanks for watching my video.